हाई फ्रेंड इस वीडियो में CSE रिलेटिव जानकारी देने वाले हैं CSE के पोटल में एक न्यू सर्विस लाइब हो चुका है इस सर्विस से आप अपनी स्वाप का इंकम बढ़ा सकते हैं तो चलिए जानते हैं कौन सा सर्विस लाइब हुआ है CSE के पोटल में CSE के पोटल में ये सर्विस लाइब हो चुका है ये सर्विस अभी बिहार के लिए एक्टिव हुआ है लोग सेवाओं का अधिकार एवो अन्य सेवाएं RTPS and Other Service E-District Mine Mood Project CSE के पोटल में इस सर्विस को अभी बिहार के लिए लौंच किया है धिरे धिरे सभी राज्ज में ये सेवाएं चालू होने वाला है बिहार E-District Service से Online Citizen Certificate बना सकते है Character Certificate Land Pension Certificate LPC Resident Certificate Cost Certificate Income Certificate OBC Certificate इस सर्विस से Online I-Pरमानपत्र बना सकते है निवासी परमानपत्र बना सकते है जाती परमानपत्र बना सकते है CAC भेली को अगर इसमें काम करना है तो CAC के Portal से Registration करना है तो चलिए वीडियो शुरू करते है और CAC के Portal से कैसे Registration करना है दिखाते है CAC Portal को Log-in कर लेना है नीचे Scroll Down करना है Recently Add Service बिहार RTPS e-district service इसको Open करना है Right side V4DAC में किलिक करना है CSE ID password डालके Login करना है e-district service plus dashboard में आ चुके हैं भेली name सो कर रहा है यहां किलिक करना है जिस भी state से है आप यहां सो करेगा यहां से Logout करना है Welcome to service plus CSE भेली को e-district service में registration करने के लिए Apply for service में किलिक करना है View all available service में किलिक करना है इस page में आपको ले आएगा Right side Login दिख रहा है यहां किलिक करना है Login के लिए आगे बढ़ें इसमें किलिक करना है नीचे यहां दिखा रहा है Login with CSE Connect CSE से connect करना है जैसे ही CSE से connect किजिएगा Next page open होगा भेली details डाल के submit करना है मैं जारखान state से हूँ इसलिए मेरा service सोने कर रहा है मैं आगे का process नहीं दिखा सकता इस वीडियो में इतना ही जनकारी दे पाएं Thanks for watching वीडियो अच्छा लेगे तो लाइक करें चैनल को subscribe करें और बेल आइकान जरू दबाएं ताकि इस तरह का new technology वीडियो आप तक पहले पहुचे मिलते हैं next वीडियो में